हेलो फ्रेंड्स, आज हम kakora ki sabji बनाएंगे जो खाने में बहुत टेस्ट लगेगा और बनाना बहुत आसान है। इसको आप रोटी चावल के साथ भी खा सकते हैं। ये खाने में बहुत टेस्ट लगेगा, बहुत क्रिस्पी बनेगा। चलिए अभी हम बनाना स्टार्ट करेंगे kakora ki sabji. इसको बनाने के लिए हम Kakora का ऊपर का जो छिलका है इसको निकाल दिए हैं और इसको ऐसे राउंड राउंड शेप में काट दिए हैं। देखिए ऊपर का जो छिलका है इसको निकाल देंगे और ऐसे राउंड राउंड करके काट देंगे। इतना ही ठीक रहेगा। देखिए अभी हम इसमें मसाला डालेंगे। इसमें डाल देंगे हल्दी पाउडर वन टीस्पून, लाल मिर्च पाउडर वन टीस्पून, गरम मसाला पाउडर वन टीस्पून, धनिया पाउडर वन टीस्पून, दो बड़े चम्मच कॉर्नफ्लोर, और दो चम्मच बेसन डाल देंगे। नमक स्वाद के हिसाब से डालेंगे। हम इसमें दो छोटे चम्मच पानी डालेंगे। और सारी चीज़ को हाथ में अच्छे से मिक्स कर लेंगे, जैसे मसाला इसके ऊपर अच्छे से कोट हो जाएगा, इसलिए अच्छे से हाथ में मिक्स कर लीजिए। अभी चलिए इसको फ्राई करेंगे। फ्राई करने के लिए एक हम पैन ले लिए हैं। अभी इसमें ऑयल डाल देंगे। ऑयल को गर्म होने के लिए छोड़ देंगे। ऑयल अच्छे से गर्म होने के बाद अभी हम इसमें Kakora डालेंगे और जब आप इसको फ्राई करेंगे अभी हम सारे Kakora इसे डाल देंगे ऑयल में और गैस का फ्लेम को मीडियम रखेंगे।
अभी हम इसको एक मिनट के लिए कवर कर लेंगे, जिससे kantola अच्छे से पक जाएगा अंदर से। एक दो मिनट के लिए इसे कवर कर लीजिए। दो मिनट के बाद हम ढक्कन निकाल दिए हैं। अभी और इसको कवर नहीं करेंगे और इसको हम पलटाएंगे। एक तरफ से हल्का सा गोल्डन ब्राउन हो गया है। अभी हम इसको पलटा के दूसरे तरफ में अच्छे से गोल्डन ब्राउन होने के बाद हम इसको निकाल देंगे। चारों तरफ से ऐसे पलटा पलटा के हम फ्राई करेंगे, जैसे चारों तरफ से अच्छे से गोल्डन ब्राउन हो जाएगा हम इसको निकाल देंगे। ये खाने में बहुत टेस्ट लगेगा। आप इसको गरम-गरम चावल और रोटी के साथ खा सकते हैं और बनाना भी बहुत आसान है। देखिए चारों तरफ से हल्का सा गोल्डन ब्राउन हो गया है। अभी हम इसको निकाल देते हैं प्लेट में। अभी दूसरा जो Kakora है इसको भी ऐसे फ्राई कर लेंगे। अभी ये भी एक तरफ से हल्का सा गोल्डन ब्राउन हो गया है। अभी हम इसको पलटाएंगे। चारों तरफ से अच्छे से गोल्डन ब्राउन होने के बाद हम इसको निकाल देंगे। अभी देखिए kakora fry रेडी हो गया। आप एक बार इसको घर में बनाइए। अगर मेरा वीडियो आपको अच्छे लगे, मेरे वीडियो को लाइक शेयर करना ना भूले। Thank you for watching.